आप लोग का जो टेस्ट पेपर जो दिया गया है बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा, उसी का MCQ part one solve कर चुके हैं, ये पार्ट टू सॉल्व करने जा रहे हैं। तो पार्ट टू में ही लगता है जो सभी एमसीक्यू कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग त्रिकोणमिति के जो रिक्त स्थान जो है उसको हम लोग करेंगे। अब ये सवाल देखिए, sine A plus sine B plus sine C equal three हो, जहाँ ए बी सी का मान जीरो से अधिक और नब्बे से का मान नब्बे के बराबर हो, तो sine A plus B plus C by six का मान ज्ञात करें। अब यहाँ पे देखिए, ये जो है sine A plus sine B plus sine C ये बराबर तीन है। अब हम लोग जानते हैं जो साइन का मान 90 डिग्री में ही सबसे अधिक होता है, कितना होता है, वन होता है। तो ये भी देखिए, इसको भी वन होना पड़ेगा, इसको भी वन होना पड़ेगा, तभी ये तीन हो रहा है। तो इसका मतलब हुआ हमारा वन ये सब जो है 90 डिग्री होगा। तो इसका मतलब क्या है, ए का मान भी आपका, ए का मान भी आपका कितना हो रहा है, बी के बराबर हो रहा है, सी का भी बराबर होगा 90 डिग्री। अब यहाँ पे देखिए आपको sine A plus B plus C by six इसका मान निर्णय करना है। तो साइन यहाँ पे 90 degree plus 90 degree plus 90 degree by six, तो ये हो जाएगा साइन दो सौ सत्तर बटा छः। अब देखिए इसको छः से भाग लगाइएगा तो ये पैंतालीस डिग्री होगा। तो ये साइन पैंतालीस डिग्री, साइन पैंतालीस का मान कितना होता है, वन बाई रूट टू, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ये जो सवाल है, ये सवाल जो एमसीक्यू में एक नंबर में क्यों जो डाला, ये तो थोड़ा बड़ा है सवाल, तो इसको ठीक से भी बताया नहीं जा सकता है, तो इसको हम करके आपको बताते हैं। थोड़ा sec theta minus tan square theta equal one होता है। अब देखिए इसी का मान अगर A square minus B square के सूत्र में अगर हम रखते हैं तो ये sec theta plus tan theta sec theta minus tan theta equal one. अब यहाँ पे देखिए प्लस का मान यहाँ एक्स दिया हुआ है, sec theta minus tan theta equal one.
तो sec theta minus tan theta इसका मान देखिए वन बाई एक्स। इसमें आप एक ही आप ठीक अपना सकते हैं, जो sec theta plus tan theta का मान अगर एक्स दिया हुआ है तो जस्ट इसका माइनस का जो मान होगा वो एक बटा एक्स होगा। इतना ऐसा ट्रिक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए sec theta plus tan theta equal x दिया हुआ है और sec theta minus tan theta इसका मान हमारा वन बाई एक्स है। ये कट जाएगा, ये टू सेक थीटा ये x plus one by x. अब टू सेक थीटा इसका लॉस कीजिएगा तो x x square plus one. तो आपका सेक थीटा का मान कहाँ है, तो ये x square plus one by two x, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। एक बात का ध्यान दीजिएगा, आपका जो टेस्ट पेपर है उसका पेज नंबर और कौन सा सवाल है वो मैंने प्रत्येक क्वेश्चन में उल्लेख कर दिया है। अब देखिए इसका मान आपको निर्णय करना है, तो इसका मान निर्णय करने के लिए एक बात याद रखिएगा, यहाँ अगर कॉस का वैल्यू अगर चेंज कीजिएगा तो इधर साइन का वैल्यू चेंज कीजिएगा। देखिए साइन फोर्टी फाइव डिग्री एक कॉस हमारा नब्बे में से कितना घटाने से हमारा फोर्टी सेवन आना आएगा, तो वो फोर्टी थ्री होगा। प्लस यहाँ कॉस को आप चेंज मत कीजिएगा, यहाँ पे देखिए साइन को चेंज कर दीजिए, फोर्टी सेवन का नाइन्टी डिग्री में से फोर्टी थ्री। तो आप इस तरह से भी याद रखिएगा, हम किसी एक जो कोण जो है उसको स्थिर रखेंगे और दूसरे कोण को चेंज करेंगे। देखिए यहाँ पे फोर्टी थ्री को हम मैंने स्थिर रखा है और फोर्टी सेवन को मैंने चेंज किया है। अब ये देखिए साइन फोर्टी थ्री डिग्री और ये cos ninety degree minus theta क्या होता है, साइन थीटा, थीटा का मान यहाँ फोर्टी थ्री डिग्री है। ये देखिए कॉस फोर्टी थ्री और ये cos ninety degree minus forty three degree, तो क्या हो जाएगा ये कॉस फोर्टी थ्री डिग्री। इसका हम सूत्र आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए sine ninety degree minus theta equal cos theta और cos ninety degree minus theta equal sine theta. अब देखिए ये हमारा sine square forty three degree और ये cos forty three forty three को गुना करेंगे, ये भी cos square forty three degree. हम क्या जानते हैं sine square theta plus cos square theta equal one होता है, मतलब साइन स्क्वायर यहाँ पे जो कोण का मान रहेगा प्लस कॉस स्क्वायर यहाँ पे कोण का मान वही रहेगा, तब इसका मान क्या होता है एक होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अब ये बारह नंबर सवाल देखिए, ऐसा सवाल अगर MCQ में रहेगा ना तो आप एक काम कीजिएगा, इसको चित्र के द्वारा ही कहिएगा तो सही रहेगा। इस, ये तो नब्बे डिग्री है हमारा, तो ये बासठ डिग्री हुआ। तो ये जो कोण मांगा रहता है ना, तो देखिएगा ये अट्ठाईस डिग्री होगा, ये दोनों जो नब्बे होना चाहिए, देखिए इसको जोड़िएगा तो नब्बे होगा, तो ये अट्ठाईस ही होगा। अब यहाँ पे देखिए हमारा टेन सिक्सटी टू, टेन क्या होता है हम लोग जानते हैं लंब बटा आधार, तो ये जो हमारा सिक्सटी डिग्री के सापेक्ष में लंब हमारा ये हुआ, तो ये हमारा पी हो गया और आधार हमारा क्यू हो गया। अब देखिए ये जब समकोण त्रिभुज है, हम लोग जानते हैं जिसका कर्ण क्या होगा, ये P square plus Q square root over. लेकिन यहाँ पे देखिए हमारा टेन ट्वेंटी एट डिग्री, तो इस कोण के सापेक्ष में लंब हमारा क्या हुआ, ये होगा, तो लंब क्यू हुआ बटा आधार हमारा ये हो जाएगा, तो ये पी होगा। हालांकि इसका जरूरत पड़ा नहीं, लेकिन यही अगर साइन का मान कॉस का मान अगर कहता तो हम लोग ये कर्ण लेना पड़ता। तो खैर यहाँ पे हम लोग ट्वेंटी एट डिग्री के सापेक्ष में हमारा लंब ये हो गया, तो लंब टेन हमारा लंब हो गया था और ये आधार हो गया पी हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। देखिए इस तरह का सवाल MCQ में बहुत बार पूछा जा रहा है। और देखिए हम आपको क्या कहे थे, हम कहे थे जो tan theta into cot theta अगर वन हम लोग जानते ही हैं, अगर टेन अल्फा और कॉट अल्फा के बीच में प्लस चिन्ह रहे और यहाँ बराबर दो होना पड़ेगा, तो टेन के ऊपर पावर कुछ भी रहे अल्फा प्लस कॉट के ऊपर पावर कुछ भी रहे अल्फा, अगर ये प्लस चिन्ह है तो इसका आंसर दो होता है, और यही माइनस रहता तो आंसर जीरो होता। चौदह नंबर सवाल देखिए, ये tan two theta tan three theta equal one है, तो यहाँ थीटा का मान ज्ञात करना है। हम आपको बताए थे, पहला जो सवाल बताए थे, अगर दोनों ही टेन रहेगा तो इस दोनों का योगफल कीजिए, कितना होगा, फाइव थीटा इक्वल नब्बे डिग्री, तो थीटा का मान कितना होगा, नब्बे बटा फाइव, काटा कीजिए दिया तो कितना होगा, अठारह होगा, तो इसका आंसर अठारह होगा। इसको करके मैं दिखा देता हूँ। देखिए tan two theta tan three theta equal one, तो इसमें किसी एक को आप रखिए और दूसरे को उधर ले जाइए। अब ये टेन टू थीटा हम लोग जानते हैं one by cot theta one by tan theta equal क्या होता है, कॉट थीटा, तो यहाँ कॉट थ्री थीटा हो जाएगा। अब एक काम कीजिएगा, टेन थीटा यहाँ पे इस कॉट को टेन ही लिख दीजिए और इसको 90 डिग्री माइनस थ्री थीटा लिखिए, अब देखिए यहाँ पे तो ये अब ये टेन टेन हट जाएगा तो काटेंगे नहीं इसको, हटा देंगे। तो यहाँ देखिए two theta equal ninety degree minus three theta. तो यहाँ देखिए टू थीटा बराबर ninety degree minus three theta, तो ये two theta plus three theta equal ninety degree, तो five theta equal to ninety degree, तो थीटा इक्वल टू क्या होगा, नाइन्टी डिग्री बाई फाइव, इसको काटेंगे तो अठारह डिग्री, तो आंसर अठारह डिग्री निकला। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसको शॉर्ट फॉर्म यही हुआ, जो अगर दोनों ही टेन रहेगा इक्वल यहाँ पे वन रह रहा है तो इस दोनों का योगफल कीजिएगा फाइव थीटा और वह इक्वल नब्बे डिग्री होगा, वहाँ से थीटा का मान आप निकाल लीजिएगा। अब ये जो सवाल देखिए आपको देखते ही आपको समझ में आ जाएगा, ये प्लस है, यहाँ प्लस है, ठीक है, तो और यहाँ पे टू है, तो इसका मान देखते ही आपको पता चल जाएगा दो होगा। ये बहुत बार करा चुके हैं। अब देखिए बीटा का मान साढ़े बाईस डिग्री, अल्फा का मान पैंतालीस डिग्री और थीटा का मान रेडियन दिया है पाई बाई एट डिग्री। तो यहाँ sine beta plus alpha plus theta का मान ज्ञात करना। तो एक काम करते हैं हम लोग, पहले ये जो मान है beta plus alpha plus theta का मान ज्ञात कर लेते हैं। इसको देखिए साढ़े बाईस डिग्री में लिखा है और ये अल्फा का मान पैंतालीस डिग्री लिखा है और इसको रेडियन में, थीटा का मान रेडियन में दिया है, कोई दिक्कत नहीं। अब ये साढ़े बाईस को हम लोग लिख सकते हैं पैंतालीस डिग्री बटा दो, इसको दो से गुना कीजिए चौवालीस और एक पैंतालीस बटा दो, और ये हमारा पैंतालीस डिग्री हो गया। अब ये एक पाई का मान कितना, एक सौ अस्सी डिग्री बाई एट, इसको काटिएगा, इसको काटिए तो ये चार से कटेगा फोर्टी फाइव, ये दो होगा। अब यहीं पे देखिए हम डायरेक्ट करते हैं, ये लॉस पे दो होगा तो ये फोर्टी फाइव डिग्री प्लस ये आपका नाइन्टी डिग्री हो जाएगा प्लस ये फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। तो इसका मान हमारा निकल रहा है, देखिए ये पैंतालीस से नब्बे और नब्बे को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री बाई टू, इसको काटेंगे तो इसका मान हमारा नब्बे डिग्री निकल गया। अब किसका मान कहा है, sine beta plus alpha plus theta, तो साइन इसका मान तो हमारा क्या निकला नब्बे डिग्री, और साइन नाइन्टी डिग्री का मान सबसे अधिक होता है एक होता है, तो ये आंसर एक होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। देखिए ये जो सवाल है, ये सवाल फिर देखिए घूम फिर के वही सवाल की तरह आ गया। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हम क्या बताते हैं, sine theta into cos theta अगर वन होता है, इस दोनों का गुणनफल अगर वन होता है, बीच में अगर जोड़ चिन्ह है और यहाँ दो है, तो ये साइन का पावर कुछ भी रहे, कॉसेक का पावर कुछ भी रहे, अगर प्लस चिन्ह है तो इसका मान कितना होगा, दो होगा।
ये आपका टेस्ट पेपर का MCQ का लास्ट क्वेश्चन है। अब तक पूरे टेस्ट पेपर का जो जितना भी MCQ का त्रिकोणमिति है वो आप सॉल्व कर चुके हैं। देखिए यहाँ पे बोला है टू कॉस थ्री थीटा का मान अगर वन है वो तो थीटा का मान ज्ञात करना है। आप एक काम कीजिए, cos three theta equal to one by two होगा। हम्म, अब एक बात याद रखिएगा, कॉस का मान ही आपको पता करना पड़ेगा जब हाफ कितना होता है, कितना डिग्री में हाफ होता है। देखिए कॉस का मान हाफ कितना डिग्री में होता है, साठ डिग्री में होता है। हाफ का मान कॉस सिक्सटी डिग्री बैठा दिया। अब देखिए यहाँ कॉस को उसको काटेंगे नहीं, यहाँ three theta equal to sixty degree, theta का मान सिक्सटी बाय थ्री, काटने से कितना होगा बीस डिग्री। तो आंसर हमारा क्या हो गया बीस डिग्री। देखिए बच्चों, आप लोग एक बात याद रखिएगा, आप लोग पहले सवाल को खुद से हल कीजिएगा, उसके बाद आप क्या होता है अगर नहीं समझ में आता है तब आप वीडियो को देखिएगा, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा।